नमस्कार, निशामंदुलिका.com में आपका स्वागत है पालक पनीर की सबजी बहुत स्वाधिस्ट होती है, हेल्धी भी है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है आज हम पालक पनीर की सबजी बनाएंगे, तो आएए देखते हैं पालक पनीर बनाने के लिए हमें किन चीजों की आवश्यक्ता होगी पालक 500 ग्राम जो तोड़ करके धोलिया है पनीर 300 ग्राम चकोट टुक्डों में काट लिया है जीरा आदा चुटी चमच, हिंक एक दो पिंच, हल्दी पाउडर एक चौथाई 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 च एक इंच अद्रक कर टुकड़ा जो हमने पीश लिया है पहले हम पालक को उबाल लेते हैं पालक को हमने बर्दन में डाल दिया और विल्कुल चरासा एक टेबल स्पून पाली जाना पालक को हम दीनी गैस पर उपाल लेंगे और इसे हम ढख देंगे बस पांच रूट में हमारा पालक उबल जाएगा यह पालक हमारा उबल गया है और अब इसे हम ठंडा होने के बाद पीश लेंगे उबला हुआ पालक है यह ठंडा हो गया है और अब हम इसे पीश लेते हैं कि बाद करेंगे करेंगे कि बाद कर लेंगे के अढ़ा हैं कि अवब पार हो और दो और पालक करेंगे के लेंगे कि दो हुआ अदोग प्रड़का सुआ़ूब। सब्जी बनाना शुरू करते हैं पैन को गरम कर लेंगे पैन गरम हो गया है और अब हम पैन में तेल डालेंगे करीब देर चमचा तेल डाल दिया हमने तेल गरम होने के बाद हिंग जीरा जीरा भुनने के बाद हल्दी पाउडर धनिया पाउडर बेसन बेसन को हलका सब भूनेंगे टमाटर अदरक मीच्छी का पैस्ट अब मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले के ऊपर तेल ना दिखाई देने लगें मसाले को भूननी में 5-6 मिनिट लग जाते हैं बीच बीच में चलाते रहेंगे लाल मिर्च भी डाल देंगे इसमें लाल मिर्च अपने स्वाट के अनसार थोड़ी ज़्यादा कम की जा सकते हैं मिर्च खाते हैं थोड़ी ज़्यादा डाल दें और अगर कम खाते हैं तो बहुत कम डालें या नहीं भी डालें मसाला भून के तयार हो गया है मसाले से तेल अलग होने लगा है और अब हम पालक डाल के मिला देंगे मसाली में थोड़ी ज़्यादा पानी डाल देंगे दो थीन चमचे नमक डाल देंगे गरम मसाला अच्छे दर मिक्स होने तक मिला देंगे सारी चीज़ें अल्रेडी पकी हुई है उबाल आ रहा है पनीर भी डाल देते हैं और सब्जी को दो मुनिट के लिए ढख कर बिल्कुल धीमी आग पर पकने देते हैं ताकि पनीर के अंदर सारे मसाले चज़ बचाएं सब्जी बन गई है हमारी सब्जी में हम हरा धनिया डाल के मिला देंगे हरा धनिया बाद में मिलाते हैं इसकी खुश्बू बहुत ज़्यादा महक दिया है पालक पनीर की सब्जी तयार है सब्जी को और ज़्यादा टेंटिंग और स्वादिस्ट बनाने के लिए हम क्रीम या मलाई की गार्निस कर देंगे इस तरीके से डाल करके पालक पनीर की सब्जी को चपाती, पराठे, नान और चावल के साथ परोसिये आप पालक पनीर की सब्जी बनाईए और अपने अनवफ निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर